पाकिस्तान ने शेड्यूल अनाउंस कर दिया है न्यूजीलैंड की सीरीज के लिए। न्यूजीलैंड पांच टी ट्वेंटी मैचेस के लिए पाकिस्तान आएगी अप्रैल में। तीन टी ट्वेंटी पहले खेले जाएंगे रावलपिंडी में और आखिरी दो मैच खेले जाएंगे लाहौर में। शेड्यूल आपके सामने है। 18 अप्रैल को पहला टी ट्वेंटी मैच होगा रावलपिंडी में। पाकिस्तान टीम ऑब्वियसली काकुल में पाकिस्तान आर्मी के साथ कैंप खत्म करेगी, उसके आठ नौ दिन बाद ये सीरीज शुरू है। अजीब बात इसमें यह है कि रावलपिंडी और लाहौर में तो अच्छी बात है कि चलो मैच रख दिए हैं, तीन मैच रावलपिंडी में, दो लाहौर में। मुल्तान कहां पे गया? जब आपको H B L P S L में आपने देख लिया कि मुल्तान में हमेशा से अच्छा क्राउड आता है और वो डिजर्व करता है कि उनको T twenty cricket international Pakistan की मिले, तो आप किस चीज़ का इंतजार करते हैं? मैं आपको बताता हूं आप किस चीज़ का इंतजार करते हैं। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ना बेसिकली अपने पैसे बचाता है, अपनी कॉस्ट बचाता है लॉजिस्टिक्स की, ब्रॉडकास्टिंग की, कि चलो रावलपिंडी में न्यूजीलैंड की टीम आ रही है, ब्रॉडकास्टिंग की टीम वहीं पे है, तो तीनों मैच यहीं पे करा देते हैं। वो जैसे कोई क्लब क्रिकेट हो रही होती है ना, वो हर जगह से पैसे बचा रहे होते हैं कि चलो यहाँ से भी पैसे बचा लें, वहां से भी पैसे बचा लें, ये अपने पैसे बचाते हैं। मतलब कराची में आ, अच्छी बात है पहले कि कराची में मैच नहीं हो रहे, क्योंकि कराची की आवाम नहीं आ रही मैच देखने, और कराची में बहुत ज़्यादा काम की ज़रूरत है स्टेडियम में अवाम का एक्सपीरियंस बेहतर करने के लिए। उससे पहले कराची में क्रिकेट नहीं जानी चाहिए। कराची में अगर दस वजूहात है ना, दस रीजंस हैं कि क्राउड नहीं आ रही, तो एक वजह यह भी है कि आप एक शहर में इकट्ठे मैच रख देते हैं कि जी अगर कराची में पीएसएल गई है तो बस इकट्ठे आठ नौ मैच इकट्ठे ही होंगे। वो जिसने आज जाना वो कहेगा मैं कल जाऊंगा, मैं परसों जाऊंगा, क्योंकि लोग फिर डिफरेंट पैचेस में आएंगे, टूट टूट के आएंगे, डिफरेंट टुकड़ों में आएंगे, क्योंकि उनको पता है अगले दस दिन ये बाबर आजम यहीं पे खेलेंगे, शाहीन अफरीदी यहीं पे हैं कराची में, फ़खर जमान यहीं पे हैं। वैसे तो लाहौर बाहर हो गई है, मिसाल दे रहा हूँ कि वो अपने सुपरस्टार्स को देखने आ सकते हैं दस दिन में आसानी से, तो उनको कोई जल्दी नहीं है। तो ये समझना होता है मार्केटिंग टीम को, जो कि नलायक लोग हैं, क्लियरली नलायक लोग हैं, जो स्टेडियम नहीं अपना भर पाते। अच्छा, रावलपिंडी में आपने तीन इकट्ठे मैच रख दिए, क्या इसमें मतलब मुश्किल चीज थी कि एक मैच मुल्तान में होता, दूसरा मैच रावलपिंडी में होता, तीसरा लाहौर में होता, इस तरह मतलब तोड़ तोड़ के रखें आप। और मुल्तान को एक भी टी ट्वेंटी मैच ना देना ये ज्यादती है। अब इससे पहले कोई मुझे कहे कि जी आप फैसलाबाद का नाम क्यों नहीं ले रहे, आप पेशावर का नाम क्यों नहीं ले रहे। देखें फैसलाबाद का नाम तो मैं तब लूंगा ना जब पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड पीएसएल का वहां पे मैच कराएगा। बड़ा बड़ा तो नहीं कहना चाहिए, बड़ी छोटी सी ग्राउंड है, मैं ये कहना चाह रहा था कि बहुत बड़ा ग्राउंड है, छोटी सी ग्राउंड है इकबाल स्टेडियम। आपने देखा है ऑब्वियसली फैसलाबाद के जो लोग हैं बहुत ज़्यादा अपग्रेड करने की ज़रूरत है। ये जो फैसलाबाद, कराची, रावलपिंडी, ये इनमें पचास पचास हज़ार की कैपेसिटी होनी चाहिए, ये बड़े स्टेडियम होने चाहिए और लोगों को ना लाना फिलहाल पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की नलायकी है कराची में। बाकी शहरों में अवाम आते हैं मैच देखने। सो फैसलाबाद में जब तक पीएसएल नहीं आएगी तब तक तो इंटरनेशनल भी नहीं आ सकता। और पेशावर का स्टेडियम अभी भी सुनने में यही आ रहा है कि कंप्लीट नहीं हुआ, और पेशावर में I am sure regularly cricket आएगी। उसकी वजह यह है कि पेशावर में ऑलरेडी पीसी होटल मौजूद है, यानी एक फाइव स्टार, जो कि फाइव स्टार नहीं है पीसी, लेकिन चलो लोग कहते हैं तो मान लेते हैं, फाइव स्टार होटल पीसी मौजूद है पेशावर में, और वहाँ पे आसानी होती है। मुल्तान में अब वहाँ पे ये करवाना चाहते हैं ना मैच, क्योंकि मुल्तान की टीम भी है। मुल्तान की टीम ना होती ना तो आप देखते कि मुल्तान में कभी मैच नहीं होता, क्योंकि मुल्तान में जो होटल है रमाडा, वो कोई इतना कोई बहुत बड़ा होटल नहीं है, हालांकि दुनिया की बहुत बड़ी चेन है रमाडा, लेकिन मुल्तान वाला जो रमाडा है वो बहुत छोटा है, बहुत छोटा है, इसीलिए वहाँ पे मैचेस भी कम होते हैं। आ, कमरे वहाँ पे छोटे हैं, होटल बेसिकली छोटा होटल है रमाडा मुल्तान वाला, और बिल्कुल मतलब आपको लगता नहीं है कि आप किसी कोई बहुत बड़े होटल में हैं। सो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड में आपको बड़े होटल चाहिए होते हैं। फैसलाबाद में if I am not wrong Serena hotel है, if if someone can confirm me, लेकिन फैसलाबाद में इंडिया पाकिस्तान का मैच था यार, मतलब वहां पे रुकने की अच्छी जगह होगी, I am sure है ना सरीना वहाँ फैसलाबाद में, हाँ होगा, होना चाहिए। तो मुझे दिमाग घूम रहा है ये सोच के कि यार मुल्तान में इन्होंने कोई मैच नहीं रखा, पैसे बचाते हैं अपने। पाकिस्तान टीम पीएसएल के बाद काकुल में, एबटाबाद में कैंप लगाएगी पाकिस्तान आर्मी के साथ। दस दिन का बड़ा तगड़ा कैंप है जहां पे पाकिस्तान टीम डिफरेंट एक्सरसाइजेज और अपनी रूटीन में एक वापस आएगी। और फिटनेस की ज़रूरत है आपके प्लेयर्स को, आपके बड़े प्लेयर्स के पेट निकले हुए हैं, बूब्स निकले हुए हैं, आई मीन बहुत ज़्यादा फिटनेस की ज़रूरत है आपके प्लेयर्स को, बहुत ज़्यादा फिटनेस की ज़रूरत है। दस दिन तो बड़े कम है, उसके बाद ये आठ नौ दिन रेस्ट करेंगे और अठारह को रावलपिंडी में पहला टी ट्वेंटी मैच है। अब एक आइडियल वर्ल्ड में तो सिनेरियो ये होना चाहिए कि यार वो आ, आपकी वर्ल्ड कप की टीम ही न्यूजीलैंड की सीरीज में खेले, लेकिन अभी तो आपका हेड कोच ही नहीं है। हालांकि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड इस टाइम राब्ते कर रहा है, और मैंने द पवेलियन में वसीम भाई के मुंह से सुना था कि बड़े एक दो कोचेज इनकार कर चुके हैं, जो कि हम हमेशा से यहाँ पे बात करते हैं कि कोई भी बड़ा कोच नहीं आएगा पाकिस्तान काम करने। उसकी सबसे पहली वजह तो ये है कि किसी कोच को आप पे ट्रस्ट नहीं है कि यार इनकी रातों रात गवर्नमेंट चली जाती है। अभी जैसे आपके चेयरमैन सैयद मोहसिन रज़ा नकवी जब पाकिस्तान प्लेयर्स से इस्लामाबाद सरीना होटल में वो एड्रेस कर रहे थे, ख़िताब कर रहे थे, उसके बाद मैंने एक टिकट देखा था कि उनको कोई वजारत, उनको कोई मिनिस्ट्री ऑफर हुई है। तो यहाँ पे ये हालात हैं कि जो आपको लगता है कि अब फ़िलहाल जो आपके चेयरमैन है वो तीन साल के लिए आए हैं, मतलब उन्होंने आने से पहले पीपल्स पार्टी और नून लीग को कॉन्फिडेंस में लिया था कि जिसकी मर्जी गवर्नमेंट आए या मिली जुली गवर्नमेंट आए, मुझे तीन साल आप देंगे तो मैं आऊँगा। सो लगता तो यही है कि वो नहीं जाएंगे, लेकिन पाकिस्तान में ट्रस्ट नहीं रहा पाकिस्तान के सिस्टम पे बाहर वालों को कि यार पता नहीं यहाँ पे ओवरनाइट बंदे चेंज हो जाते हैं। एक तो बड़ी वजह ये है। दूसरी वजह ये है कि जो एक कोच आप कोई बड़ा पकड़ते हैं, आजकल कोचेज डिफरेंट लीग्स में काम करते हैं, आप गौर नहीं करते, लेकिन जो प्लेयर्स हैं उनकी तरह कोचेज ने भी डिफरेंट लीग साइन की होती हैं। अभी जैसे इस्लामाबाद के कोच थे, हैं बल्कि इस्लामाबाद में बाहर नहीं हुई, माइक हेसन, वो आरसीबी के साथ भी रहे हैं। तो आपको डिफरेंट कोचेज दुनिया भर में नज़र आते हैं, कोई सीएसके के साथ काम कर रहा है, कोई सीएसके में उनकी ही टीम के साथ मेजर लीग अमेरिका में काम कर रहा है, फिर ऐसे टी ट्वेंटी में काम कर रहा है। तो लोगों ने अपने कोचेज बांटे हुए हैं। तो कोई कोच इतने ज़्यादा पैसे छोड़ के किसी एक टीम के साथ साल भर आने के लिए पेन लेने के लिए रेडी नहीं होता, या तो आप कोई बहुत ही क्रेजी ऑफर करें। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने शेन वॉटसन को अप्रोच किया था, लेकिन उनकी तरफ से कोई ऑफिशियल अभी न्यूज़ बाहर नहीं आई। र्यूमर्स तो बड़े चल रहे हैं सोशल मीडिया पे, लेकिन I don't believe on rumours. मुझे हंड्रेड परसेंट कन्फर्म था कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने शेन वॉटसन को कॉल की है और उनको प्लान दिया है कि आप आके हमारी टीम संभालें जितने साल के लिए आपको चाहिए। ये तो हंड्रेड परसेंट श्योरिटी थी, मुझे खुद इस चीज़ की कंफर्मेशन मिली। लेकिन शेन वॉटसन ने आगे से क्या रिप्लाई दिया उसकी कोई कंफर्मेशन नहीं है। एक दो फेसबुक ट्विटर वगैरह भी मैंने देखा कि शेन वॉटसन ने बड़े ज़्यादा पैसे मांग लिए हैं, तो पता नहीं, I don't know उस बात में कितनी सच्चाई है। जैसे मैंने पहले बताया था, शेन वॉटसन मेजर लीग में भी हेड कोच हैं, कमेंट्री करते हैं, तो उनकी असाइनमेंट्स हैं, तो उनको बहुत तगड़ा कॉन्ट्रैक्ट ऑफर करना पड़ेगा पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को बाकी सारे कॉन्ट्रैक्ट उनके तोड़ने के लिए। सो आइडियल सिनेरियो तो ये होता कि यार आप अपनी वर्ल्ड कप वाली टीम ही न्यूजीलैंड में खिलाते, लेकिन जब आपका हेड कोच ही नहीं है तो कोई डायरेक्शन ही नहीं, पता ही नहीं है, पता ही नहीं है कि किसने खेलना है। कई दफ़ा सुनने में ये आ रहा था कि जी कोई नए प्लेयर्स को चांस मिलेगा, लेकिन वही मतलब Pakistan cricket at its best, one minute down next minute up, वही है कि अभी फ़िलहाल तो वर्ल्ड कप से पहले हमें पता ही नहीं होता हमारी ओपन किसने करनी है। आपका जो स्ट्राइक बॉलर है उसको आखिरी ओवर में कुट पड़ी जा रही है सिंस 2021, तो कोई सर पैर नहीं है, अभी वो कप्तान है। फिर ये भी खबरें आ रही थी कि रिजवान को कप्तानी दे दी। अभी बड़ा कुछ है पाकिस्तान क्रिकेट में, और ये एक स्टेबल क्रिकेट टीम अभी नहीं है, तो पता नहीं पाकिस्तान क्रिकेट में आगे क्या होना है। लेकिन जो भी होना है वो सारी ब्रेकिंग न्यूज़ ही आनी है कि जी ये हेड कोच लग गया, ये कप्तान लग गया, ये टीम है। ज़्यादा छेड़खानी ना करें, ऐसे प्लेयर्स को फ़िलहाल टीम में नहीं डालना चाहिए जो बिल्कुल आपके प्लान में नहीं थे। अभी जैसे न्यूजीलैंड सीरीज में इन्होंने एक प्लेयर को फ्रॉम नोवेयर डाल दिया, समझ नहीं आया, Hasibullah lefty, very talented batter, लेकिन अभी उनकी जगह नहीं थी, अभी जरूरत नहीं थी। ऑलरेडी यहाँ पे लाले पड़े हुए हैं, टॉप ऑर्डर बैटर इतने ज्यादा हैं कि ऊपर वाले नीचे खेल रहे हैं, नीचे वाले ऊपर खेल रहे हैं, ऊपर वाले जिद पकड़ के बैठे हुए हैं और नीचे वाले कहते हैं हमने ऊपर खेलना है, वो दिल ही दिल में कुछ कह नहीं पाते। अभी इतनी खिचड़ी पकी हुई है टॉप ऑर्डर बैटर्स की और आपने एक और टॉप ऑर्डर को बुला लिया कि आजा तू भी आजा। तो अननेसेसरी प्लेयर्स को अभी सिलेक्ट ना करें जिससे मजीद कंफ्यूजन पैदा हो। आपकी टीम बड़ी मतलब साफ और क्लियर है। साइम अयूब आपकी टीम में आ गए, आपकी टीम में रिजवान आ गए, बाबर आजम आ गए, शाहीन शाह अफरीदी आ गए, इफ्तिखार अहमद आ गए, हारिस रऊफ अगर फिट होते हैं तो ऑब्वियसली जैसी मर्जी उनकी फॉर्म है उनको आपको साथ कैरी करना पड़ेगा, because इतना पेस अभी किसी के पास नहीं है आ, पाकिस्तान में। और वेस्ट इंडीज़ में जो बॉलर तेज़ बॉल करते हैं, तेज़ से मेरा मतलब है जिनके अंदर ये स्किल है कि वो 150 को टच कर सकते हैं, वो वेस्ट इंडीज़ में बड़े कामयाब होंगे और हमेशा से रहे हैं, क्योंकि स्लो विकटें होती हैं, बॉल बल्ले से नहीं मिलता, और जब बॉल बल्ले से नहीं मिलता और वहाँ पे डेढ़ सौ की रफ्तार पे अगर कोई बॉल करे तो वो बॉल चढ़ जाती है। ये क्रिकेट की तारीख कहती है कि वेस्ट इंडीज़ में हमेशा तेज़ बॉलर नहीं पकड़े जाते। यही वजह है कि वो एक ज़माने में उनके डश करे लंबे लंबे बॉलर मार मार के आपको मतलब सब सब कॉन्टिनेंट कह रहा हूँ, कैरेबियन से निकाल देते थे। तो शादाब खान, उसामा मीर ऑब्वियसली देखना पड़ेगा, अबरार ऑब्वियसली अगर फिट हैं तो पाकिस्तान उनको कैरी करेगा। मेरा नहीं ख्याल कि ये आ, इतना बड़ा रिस्क लेंगे, लेकिन अगर मेरे हाथ में हो तो नवाज़, जो कि समझ नहीं आती कि बैटर हैं या बॉलर हैं, उनकी जगह आपको बेसिकली नवाज से लेफ्ट आर्म स्पिन चाहिए ना, मेहरान मुमताज़ को लेके जाएं। ये मैं इस पीएसएल से नहीं कह रहा, ये मैं जब इमर्जिंग एशिया कप में मेहरान ने आउट किए थे मैं तब भी नहीं, मैं उससे पहले कह रहा हूँ कि ये लड़का रेडी है पाकिस्तान से खेलने के लिए। कुछ लड़कों में फड़क होती है कि यार ये रेडी है पाकिस्तान से खेलने के लिए, और मेहरान मुमताज़ उनमें से एक है। इरफान खान नियाज़ी, मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई थी जो कराची किंग्स के थे, मैं इनको दो साल से देख रहा हूँ और मैं पहले भी वीडियोस में कह चुका हूँ कि ये जब पाकिस्तान से आके इंटरनेशनल लेवल पे कैचेस पकड़ेंगे तो आप इनका कंपैरिजन देखेंगे जॉन्टी रोड्स के साथ, क्योंकि मैंने आठ साल से मैं ग्राउंड्स में जाके क्रिकेट कवर कर रहा हूँ, मैंने इनसे बेहतर फील्डर नहीं देखा जो लिटरली मर जाता है बॉल के पीछे कि मैंने बॉल नहीं जाने देनी कहीं पे। सो आप देखेंगे इस, इसका कंपैरिजन जॉन्टी रोड वगैरह के साथ, ये बहुत एलीट लेवल का फील्डर है। पाकिस्तान में इस टाइम बेस्ट फील्डर आपका कौन है? शादाब खान, ये उससे दस गुना बेहतर है, मतलब आप समझ जाएं कि किस क्या क्लास होगी इसकी फील्डिंग की, और बैटिंग भी अच्छी कर लेता है, इस साल बड़ी इंप्रूव की है। तो ये दो लड़के पाकिस्तान डाल सकते हैं न्यूजीलैंड की सीरीज में, मेहरान मुमताज़ और इरफान खान नियाज़ी, ये देखना पड़ेगा इनको। बाकी आपको कोई ख़ास छेड़खानी करने की ज़रूरत नहीं है। मोहम्मद अली नहीं सेलेक्ट नहीं करना चाहिए। आपको याद होगा मुल्तान में जब अली आउट पे आउट कर रहे थे तो मैंने कहा था कि ये जब मुल्तान से बाहर जाएंगे तो ये नहीं आउट कर पाएंगे। ये कोई बददुआ नहीं थी, मतलब कुछ बॉलर होते हैं जो कंडीशंस के बॉलर होते हैं। ये जो आसिफ, अब्बास अली जैसे बॉलर है ना, ये सर्दी में, साउथ पंजाब में धुंध पड़ रही हो, ठंड में इनकी बड़ी ज़बरदस्त बॉलिंग होती है, क्योंकि कंडीशन इनको एक्स्ट्रा सपोर्ट देती हैं। जैसे ही ये थोड़ी गर्मी में आते हैं, ह्यूमिडिटी में आते हैं, ये फ्लैट हो जाते हैं और इनको मतलब आप खड़े होके जहां मर्जी मारें, टेस्ट में आप इनको खिला सकते हैं, दक्षिण अफ्रीका, साउथ अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, आप इनको यहाँ पे खिला सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे आपको अच्छी रफ्तार मिलती है, अच्छा बाउंस मिलता है, तो वहाँ पे इनको हेल्प मिल सकती है। लेकिन वेस्ट इंडीज़ में मेरा नहीं ख्याल, क्योंकि कंडीशंस बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं। सो New Zealand की सीरीज़ आपके आपके लिए मुंतज़िर है। मेरा ख्याल है ईद ईद कब है? नौ दस ग्यारह अप्रैल को ना ईद ईद के बाद ये सीरीज़ ऑब्वियसली। सो मज़ा आएगा। टी ट्वेंटी मैचेस हैं, पांच टी ट्वेंटी मैच हैं और सारे टी ट्वेंटी मैच शाम को सात बजे ही शुरू होंगे। सो उसका हमें इंतज़ार है सीरीज़ का बहुत ज़्यादा। वीडियो पसंद आए आप शेयर कर सकते हैं, अपने दोस्तों को टैग कर सकते हैं।